बिजनेस भी पुराना था, कस्टमर भी पुराने थे, आखिर छोड़ के क्यों चले गए? क्या रीज़न हो सकता है? क्या मैं नया बिजनेस स्टार्ट करूँ या फिर पुराने वाले बिजनेस को चालू करूँ? नया बिजनेस स्टार्ट करूँगा इतने पैसे कहाँ से आएंगे? पुराने बिजनेस में काफ़ी सारा प्रोडक्ट पड़ा हुआ है, उसे बेचूँ कैसे, किस तरीके से काम करूँ, कुछ समझ में नहीं आता है। शायद कोई आइडिया आ जाए। ये लो, ये आइडिया आ गई, अब मैं आपको बताता हूँ। नमस्कार दोस्तों, my name is Bhoopendra SHARMA, motivation speaker and business coach. Most important topic पर चर्चा करने जा रहा हूँ। उस टॉपिक पर चर्चा करने से पहले मैं एक चीज़ आपको बता देता हूँ। मैं अपने हर वीडियोज़ में यूट्यूब की चैनल के जो जो अर्निंग होती है उसे रिव्यू करता हूँ, क्योंकि मेरा वीडियो यूट्यूब चैनल ऑलरेडी अर्निंग से रिलेटेड ही है। और जब अर्निंग से रिलेटेड ही तो मैं भी यूट्यूब से कुछ पैसे कमाता हूँ। तो मैंने सोचता हूँ क्यों ना आप लोगों के साथ वो शेयर किया जाए, ताकि आप लोग भी घंटे दो घंटे या चार घंटे जिस तरीके से आपको समय मिलता है उस तरीके से मेहनत करके यूट्यूब पर सक्सेसफुल पर्सन बन सकें और कुछ थोड़ी बहुत अर्निंग कर सकें। तो यहाँ पर मैं आपको कई सारी चीज़ें बताऊँगा, जैसे कि आ, मेरी यूट्यूब अर्निंग क्या है, नंबर दो सी पी एम क्या है, आर पी एम क्या है। तो जैसा कि हर वीडियो में बताता हूँ, बट इससे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और पूरा वीडियो अंत तक देखना होगा, क्योंकि मैं जो भी इन्फॉर्मेशन दूंगा वो वीडियो के अंत में या बीच में दे दूंगा। जैसा कि जिस सिस्टम के अनुसार हमारा वीडियो में मेंशन हो पाएगा उसी तरीके से मैं आपको फॉर एग्जांपल की तरीके से रोज़ रोज़ाना की अर्निंग मैं आपको साथ शेयर करूंगा।
करता हूँ बंद।
बड़े बिजनेस को कैसे चालू करें मात्र दो मिनट में, बहुत सरल तरीका है। उससे पहले एक मैं छोटी सी स्टोरी आपको सुनाना चाहता हूँ। क्या होता है, बहुत समय पहले के जो है, बहुत समय पहले एक जो है वैद्य जी थे और एक गांव में इलाज किया करते थे। इलाज करने के चारों तरफ से लोग उनके पास बहुत सारा लोग इलाज कराने के लिए आते थे। बट कुछ समय बाद क्या हुआ, गांव के और लोगों ने देखा कि बाबा जी काफ़ी अचानक से इनको जो तरक्की होती जा रही है तो इसमें ज़्यादा प्रॉफिट है। तो सारे लोग क्या है वैद्य का इलाज, सारे लोग जो है इसको सीख करके वैद्य विद्या और अपना इलाज करना शुरू कर दिए। जब सभी लोग इलाज करना शुरू कर दिए तो बाबा जी का धंधा जो है कुछ डाउन होने लगा। और जब डाउन होने लगा तो डाउन होने के बाद जब लोग नए नए आते हैं तो लोग उनके पास ज़्यादा बिलीव करते हैं, ट्रस्ट करते हैं कि हाँ ये बाहर से सीख करके आया है, ये जानकारी लेकर के आया है, बट ये तो अपने यहाँ के हैं। एक कहावत भी कहती है घर की मुर्गी दाल बराबर, ठीक है, ऐसा सिस्टम भी होता है, कहावत भी होती है, उसी तरीके सिस्टम सेम था। तो अब उनके पास कोई जा नहीं रहा था। अब बाबा जी काफ़ी टेंशन में थे और काफ़ी सोचने लगे। तो दिमाग आपका मास्टर माइंड दिमाग होता है, हर प्रॉब्लम को सॉल्व करने की क्षमता इसमें होती है, बस इससे आप प्रॉब्लम देते रहो। अगर इसे आप प्रॉब्लम देते रहोगे सॉल्व करने की क्षमता, सॉल्व करके आपको जो है आंसर देता रहेगा। अब बाबा जी सोचते रहे सोचते रहे, एक महीना निकल गया, दो महीना निकल गया, तीन महीना। तीन महीने के बाद अचानक से उनके दिमाग में थॉट्स आया कि इनके पास जो भी लोग आते हैं उसमें से लगभग, जैसे कि इसमें से लगभग क्या होता है, सिक्सटी परसेंट लोग जो होते हैं वो वापस चले जाते हैं। सिक्सटी परसेंट लोगों का प्रॉफिट ही होता है, सिर्फ फोर्टी परसेंट का प्रॉफिट होता है। और जो सिक्सटी परसेंट होते हैं ये जा कर के हॉस्पिटल में ठीक होते हैं। प्रोजेक्ट में हॉस्पिटल नहीं था, बट क्या होता था, कोई कोई जो उससे ज़्यादा बड़ा वैद्य था उसके पास जा कर के जो है ठीक होते थे। अब उन्होंने सोचा कि इसमें हम क्या किया जाए।
जिससे कि लोगों का जो फोर्टी परसेंट जाना है ये हमारे पास आने लगे। तो उन्होंने क्या किया, जहाँ पर लोग जाते थे वहाँ पर गए, जहाँ पर लोगों को रेफ़र किया जाता था, जैसे आज के ज़माने में जो रेफ़र बोलते हैं, पहले जो भी बोलते थे, जो इलाज नहीं कर पाते थे उनके पास भेजते थे। तो जब वहाँ गए वो बाबा जी और वहाँ जाने के बाद वहाँ पर मिले और कहा मुझे ये जो है जो आप सिस्टम्स है रखे हैं, जिस तरीके लोगों को ठीक करते हैं, मुझे सीखना है। तो वहाँ ने के जो है वहाँ के जो वैद्य थे उन्होंने कहा ठीक है हम सिखा देंगे। अब उनको सिखाने के बाद वो वापस वहाँ से फिर आए और फिर आने के बाद क्या हुआ, उन्होंने जो है नई स्ट्रेटजी के साथ जो लोग रिटर्न हो रहे थे उनको एक बार कहा कि एक बार आप मेरे पास आओ, अगर मैं कुछ दिनों तक आपकी जो है इलाज करता हूँ, अगर नहीं कर पाता हूँ तो आप आराम से सुविधापूर्वक यहाँ से जा सकते हैं। ऐसा करने के बाद जब वो आदमी उनके पास आने लगे, अब क्या था, जो सिक्सटी परसेंट जो जो फोर सिक्सटी परसेंट वापस जा रहे थे वो तो उनके पास आने ही लगे, साथ में वो भी क्या था जो फोर्टी परसेंट ये भी थे ये भी इनके पास आने लगे, क्योंकि सिक्सटी परसेंट का जो ट्रस्ट था वो फोर्टी परसेंट को खींच लाया। ठीक है, तो अगर आपका बिजनेस बंद पड़ा है तो उसमें दिमाग में आपको आवश्यकता है कि आपको क्या उसमें गलतियां कर रहे थे, किस तरीके से कर रहे थे, आप बिजनेस को क्या कौन सी गलतियों से बिजनेस बंद पड़ा है, कैसे स्टार्ट हो सकता है। तो नंबर एक चीज़ सबसे पहले आती है टेक्निक्स का उपयोग ना करना, न्यू टेक्निक्स का उपयोग नहीं करना। अगर पुराने लोगों के तरीके से आप सिर्फ गले पे बैठ करके सिर्फ बिजनेस कर रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि जो है ये बिजनेस नहीं चल पाएगा। पहले क्या होता था, कंपटीशन जो ना के बराबर था, कंपटीशन इतना था नहीं, जो लोग आते थे आराम से आपकी बात को समझते थे और आपसे प्रोडक्ट खरीदते थे और प्रोडक्ट खरीद कर ले जाते थे। बट आज की डेट में एक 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 कंपनी एक एक प्रोडक्ट को बनाने वाली कम से कम हंड्रेड प्लस कंपनियाँ हैं। एक प्रोडक्ट को बनाने वाले हंड्रेड प्लस कंपनियां हैं, जहां पर हंड्रेड प्लस प्रोडक्ट अवेलेबल होंगे वहां पर आपका प्रोडक्ट चलना थोड़ा मुश्किल है। तो आपको यही करना है कि लोगों को विश्वास और भरोसा बना के मेंटेन रखना है। अगर ऐसा बना के मेंटेन रखते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपका बिजनेस आगे चलेगा। नंबर दो आता है, अगर कंपनी बंद पड़ी सबसे पहले उसको क्या करना है, सबसे पहले उस कंपनी का या उस बिजनेस का आपको टोटल बैलेंस शीट चेक करनी। बैलेंस शीट में क्या चेक करनी, कितना जो है सामान इन हो रहा था, आ रहा था, और कितना सामान आउट हो रहा था, कितना सामान जा रहा था। अब कित अब जो कितना आ रहा था कितना जा रहा था, अब जो आ रहा था जो सामान बिका नहीं वो कौन कौन सा सामान है, जो सामान सेल नहीं हुआ, जो प्रोडक्ट सेल नहीं हुआ वो कौन कौन सा प्रोडक्ट होगा। इससे क्या होगा, आप वो प्रोडक्ट दोबारा नहीं मंगाएंगे। फिर क्या मार्जिन रेट पे सेल किया जा रहा था, क्या मार्जिन रेट पे सेल किया जा रहा था, ये, ये भी है। फिर कस्टमर्स आना बंद हो गए या प्रोडक्ट उनको देना बंद किया गया। नंबर एक समझने की कोशिश किया, मतलब कस्टमर आपकी शॉप पर नहीं आ रहे थे या फिर आप उनको प्रोडक्ट नहीं दे पा रहे थे। फिर नेक्स्ट आता है, क्या जो लोग जो बिजनेस में था, बिजनेस का ऑनर या बिजनेस जो जो बिजनेस मैनेजमेंट का था, क्या उसके पास स्किल्स थी, टेक्निक्स थी, वो स्किल वो स्केबल था, वो हर चीज़ सीखता था या नहीं सीखता था, या सिर्फ एक जो है एक ही तरीके से एक ही दिशा में चलता जा रहा था।
ये चीज़ें सीखना है। सीखने अगर ये सारी चीज़ें आपको मेंटेन दिखती हैं तो 100 परसेंट जो है शायद कुछ ना कुछ और कोई डाउट है तो आपका बिजनेस 100 परसेंट वो बंद नहीं होगा, वो चल रहा होगा। लेकिन अगर ये सारी चीज़ें मेंटेन नहीं है तो इनको मेंटेन करने की आवश्यकता है। अब फिर उसकी जगह का निरीक्षण करना है कि जिस जगह पे हमारा बिजनेस चल रहा है, क्या ये सही तरीके की अच्छी जगह है जहाँ पर चल रहा है, यहाँ पर क्या कस्टमर्स को आने के लिए कोई प्रॉब्लम का सामना तो नहीं करना पड़ता। यानी अगर कस्टमर आता है तो वो आराम से खड़ा होकर के सामान खरीद सकता है, ऐसा तो नहीं उसे जो है काफ़ी भीड़ का सामना करना पड़े, काफ़ी पोल्यूशन हो या गंदगी हो, ये सारी प्रॉब्लम्स हो। क्या कस्टमर को आने के लिए तुरंत हमारे पास आ जाएगा या फिर कुछ आने से समय लगेगा? क्या कस्टमर्स को हम कोई सर्विस इसके पहले दे रहे थे, या जैसे कि हंड्रेड रुपीज़ का सामान खरीदा, हंड्रेड रुपीज़ का पैसा दिया और चला गया, इससे कोई इस इससे कोई मतलब ये कोई सर्विस नहीं हुई। अगर वो हंड्रेड रुपीज़ का सामान खरीदता है, आपको बदले में दस रुपये दे देता है, प्रॉफिट आपका आता है, तो कम से कम उसमें से एक रुपये तो आप उसे रिटर्न कर सकते हैं किसी भी तरीके से, चाहे वो गिफ्ट के तरीके से हो या कुछ खाने पीने के तरीके से हो, या बच्चों के गिफ्ट के तरीके से, किसी भी तरीके से आप उसे एक रुपये रिटर्न कर सकते हैं, क्योंकि हर कोई आजकल रिटर्न का भूखा है। ठीक है, ये चीज़ें होती हैं। आजकल दुनिया में सिस्टम हो गया कि दो हज़ार रुपये का अगर खाना खाकर फाइव स्टार होटल में खाएंगे प्लस चार हज़ार रुपये टिप देंगे, लेकिन बगैर अगर उन्हीं का बगल में अगर उन्हीं घर की औरतें क्या होती हैं शॉपिंग करने जाती हैं, तो कद्दू वाले का अगर कहता है कि भैया ये दस रुपये किलो है, तो कद्दू वाले से कहते हैं नहीं आठ में देना हो तो, नहीं तो दूसरी दुकान पर जा रहा हूँ जा रही हूँ। ये सिस्टम हो गया, तो इसका विशेष आपको ख्याल रखना है। फिर नेक्स्ट नंबर पर आता है, ये सारा सिस्टम मेंटेन कर लिया, फिर लोगों का फीडबैक्स बहुत महत्वपूर्ण होता है। लोगों का फीडबैक्स, जब आपका शॉप बंद हुई तो अड़ोस पड़ोस के जो भी गिने चुने लोगों उनके पास जाना है। हाँ सर, जो ये शॉप यहाँ पर कितने दिन से पहले जो है जो वहाँ का ऑनर था उससे बात करनी है और उनसे पूछना है कि कौन कौन से कस्टमर थे जो परमानेंट इस पे शॉप पर आते थे, जिनको आप पहचानते हैं, जो सामान परमानेंट खरीदने आते थे। उनसे क्या करना है, उनसे एक लिस्ट जो है बनवा लेनी है और उस लिस्ट के अनुसार जो है उन लोगों से संपर्क करना है जो आपके शॉप से आपके बिजनेस से चले गए हैं। जब आप उनसे संपर्क करके पूछेंगे कि सर मैं क्या अपने बिजनेस में इम्प्रूव करूं, क्या बिजनेस में प्रॉब्लम्स थी जिसकी वजह से आपको हमारा बिजनेस छोड़ना पड़ा और छोड़ करके कहीं और जाना पड़ा, क्या रीज़न था, क्या मैं अगर उस रीज़न को जान सकता हूँ, क्या मैं उस रीज़न को इम्प्रूव कर सकता हूँ, कहाँ पर प्रॉब्लम्स थी, इसको मेंटेन करना है। बहुत समय बहुत पहले पुराना प्रोडक्ट जैसे लॉन्च हुआ, कोई साबुन लॉन्च हुआ या कोई कोई भी चीज़ लॉन्च हुई या कोई ऐसा प्रोडक्ट है, कोई फ़ैन लॉन्च हुआ और प्रेजेंट टाइम में उसका जो है उस फ़ैन का क्या होता है, वो बिजली की खपत उसकी जो है 125 वाट है फ़ैन की। अब 125 वाट की सॉरी बारह वाट 15 वाट है, इस तरीके से है बिजली की खपत। मगर प्रेजेंट टाइम में जो आ रहे हैं सिक्स वाट के आ रहे हैं, सिक्स वाट जो है उसकी बिजली की खपत है। अब आपको वहाँ पर क्या करना है, अब यहाँ पर आदमी क्यों खरीदेगा सामान, इसका भी विशेष ख्याल रखना है। ये भी आपको जो है समझना और सोचना है कि क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है जो यहाँ पर लोग जो है ये प्रोडक्ट को नहीं खरीद रहे हैं, तो हमको न्यू नए प्रोडक्ट को लाना चाहिए बगैर बिना पुराने प्रोडक्ट को। अगर हम जैसे मान लीजिए कोई पुरानी कंपनीज हैं, बहुत सारे जैसे सैमसंग है, टाटा बाटा, सैमसंग, टाटा, बाटा या फिर ओप्पो, ऐसे जो पुरानी ब्रांडेड कंपनियाँ हैं उसमें क्या होता है, उस उसमें जो है हर चीज़ इंप्रूवमेंट हो रहा है। बट अगर जिस कंपनी का सामान आप सेल कर रहे हैं, जिस कंपनी का प्रोडक्ट आप सेल कर रहे हैं, जो प्रोडक्ट आप बना रहे हैं या जो प्रोडक्ट मार्केट में भेज रहे हैं, क्या उस प्रोडक्ट में कोई इम्प्रूवमेंट हुआ है समय के साथ साथ? यानी अगर 50 साल पहले आप जो है एक जो है चार्जर बना रहे थे, 50 साल पहले किसमें चार्जर लगता था? मोबाइल चलता था, हाँ, वाकी टाकी वगैरह चलता था। तो अगर आप उसका कोई चार्जर बना रहे थे तो क्या उस उसको चार्ज करने के लिए कितनी वाट की ऊर्जा की आवश्यकता थी और कैसे चार्ज होता था? प्रेजेंट टाइम में जो नए चार्जर्स आ रहे हैं उसमें क्या सिस्टम है? तो अपने बिजनेस में, अपने बिजनेस में या अपनी शॉप में या अपनी दुकान में या अपने प्रोडक्ट में इम्प्रूवमेंट बहुत ज़रूरी है। अक्सर देखा होगा वो सॉफ्टवेयर लोगों के मोबाइल्स में ज़्यादा रहते हैं जो हर पंद्रह दिन पर लिख करके आते हैं your software is updated. But जिसका टाइम लगभग वन मंथ प्लस में होता है उसके पास इतना कुकीज, इतना वायरस आ जाता है कि उसे ऑटोमेटिक अनइंस्टॉल करके दोबारा इंस्टॉल करना पड़ता है क्योंकि वो अपडेट नहीं होता। और जब अपडेट होता है आपके मोबाइल के लिए खतरनाक बन जाता है, तो उसे फिर अनइंस्टॉल करके फिर से जो आप इंस्टॉल करते हैं तो सेम एम बी जैसे पचहत्तर एम बी का है तो वो लगभग पचहत्तर एम बी का रह जाता है। मगर अगर आप उसे दो तीन महीने तक लगातार यूज करते हैं और यूज करने के बाद देखिए पचहत्तर एम बी का लगभग ढाई सौ तीन सौ एम बी का बन चुका होगा, क्योंकि इतनी कुकीज़, इतनी भारी मात्रा में वायरस उसके अंदर घुस जाता है। तो इस वजह से हर सॉफ्टवेयर, हर चीज़ को डेवलप करना जरूरी होता है, इंप्रूवमेंट करना जरूरी होता है, अपडेट करना जरूरी होता है, जरूरी होता है। अब मैं बता देता हूँ कि अर्निंग के बारे में। तो मेरी अर्निंग साइड में स्क्रीनशॉट देख रहे हैं, ये मेरी जो है आज की अर्निंग है, डेट भी पड़ी हुई है। नंबर एक, नंबर दो R P M. R P M क्या होता है? वन थाउजेंड व्यूज पर हमें इतना रुपया मिल रहा है प्रेजेंट टाइम में। नेक्स्ट आता है C P M. C P M यानी इंडिया में एक हज़ार वन थाउजेंड व्यूज़ पर इतना रुपया मेरे चैनल का सी पी एम चल रहा है। सारे स्क्रीनशॉट मिल गए आपको, क्लियर हो गया। दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।